गुड मॉर्णिंग माई डियर स्टुडेंट्स हाव आर यू प्यारे बच्चों बिहार बोड में अच्छा करने के लिए मैं बार बार को आ रहा हूं कि बीटीवी सीबुक को अपना यह और उसमें से सारे एक्सरसाइज जैसे आज हमें स्टार्ट करती है कि फाइप फोर उसे नीचे लिए परीच्छा के लिए उप्यूक्त नहीं है लेकिन प्यारे बच्चों वह नहीं देखना है कि है या नहीं ट मैने मैथ में 100 में 100 लाना है तब कुछ नहीं सोचना है पहले तो इतना फर मुला मैंड में एक दम याद कर लिजिए अब फर मुला को मैंड में याद करने के बाद आप सीधे याद कर लीजिए माइंड में और माइंड में याद करने के बाद सीधे क्या करना है अब कोपी कलम उठाइए बनाने के लिए बैट जाइए और वीडियो देखिए देखिए यहां कहता है कि एक धावक है यहां पर बल्टी है तो बल्टी से पहला अलू का दूरी पांच मीटर है अब फिर तीन मीटर बढ़ते चल जा रहा है तो अब तीर मीटर बढ़ते चल जा रहा है है तो टोटल यहां पर कितने अलू दस अलू है तो पहला सोचिये धावक यहीं को बल्टी के सामने है तो स्टाट सीटी बजा अब फिर आया जाने में ताइए तो पहला आलू को लाने में तय की गई दूरी बराबर दस मीटर फिर इसे तीन मीटर जूर है कि यहां पर खिर आफ यहां था बोड़ा हो गया दूसरा अलू लाने तो प्रेंच आओ तीन आठ टाइने अ आठ सोलह मेटर फिर तीन मीटर दूर पर रखल है तिसरा अलू लाने के लाने में तय की गई दूरी तो कितना पाथ तीन तो इस प्रकार से दसों आलू लाने में तहीं कि दूरी क्रम से कितना कितना दस वल्ला बाइस अठाइस इसी तरह से तो प्यारे बचों असपर्स है आपका पहला यह इकुल डूरी कितने अलू दस गुन आलू है जी तो दस आलू लाने में तहीं कि गई कूल दूरी तो आप फर्मूला याद है तो हो जाये क्या मैंने का यसे एक वंचुन डूरी टूरी पलस एल माइन पालश एन अल्टी तो एन मेरी दस है संख्यां अलशा है तो टेढ़ी तो ने क्यां विर्टेश पर यह एटन है माइन माइन स्वय गाई पलस टेढ़ी तो एन टेड़ दैन वान दिफ्रेंट शिक्स है अब देखिए पान्यूनी दास पांच और एक कितना दस दूनी बीस पीस पालास नौ छक चौवन देखिए मैंने घुना करके हांदे किसी जाओता नौ छक चौवन नौशब चौवन घटेंगा तो यह हो गया पांच और बीस और कितना चौवन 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 में पांच से गुना कर देजिए तो 370 मीटर टोटल दूरी चाय करना पड़ेगा प्रकस दिया गया अब पहरा बच्चों एक सर्साइज नमर जो हम लिखे थे 15.4 स्टार हो रहा है असपर्च कहता है कि यह कहता है कि एक है एक साव कितना है एक 100 177 एक सरे एक ट रहा है ज्वरत शनदें को गरतें तो बताएज है कि क्यों पादत है इसी नात्म खोगा पहला कैंव पहला परीए नात्म फोगा जो इस पहला स्पार से नात्म माना कि एम पादर 같은데还ा हो होगा तो एक्वेल टू कितना एक एकईज सी गक्वेल टू एक्वेल टू एक्वेल टू 17 मानेस इतना मज़ना मैनस पोर तो ए नम अपका रिन अत्मग मनें 20-0 से कम होगा तो टी-न बनाबर क्या पढ़त्य एक पलास एट मााइनस वद इल्टी चोग कर दो दितना एक्वेल तो आपको आया दस्मलों में 30 दस्मलों कुछ 30 दस्मलों कुछ संख्या मनें जैसी दस्मलों पार किया एक बाहाद दीजिए क्योंकि उस संख्या जो है तेस्मलों में तो हो नहीं हो गार का रहा था कि वाफ एक तीसम लिख दिए अब एन बराबर एन माइनस वन था तो एन बराबर इधर आया एक तीस प्लस वन तर बतीस वन बतीसमा जो है रिनात्म फोगा निकाल लीजिए इस तरह से प्यारे बच्चों अब देख जी तीसरा करता है तीसरा नमर कोचन करता है कि एक यह सीड़ी है पढ़िए कोचन नमस्ति थी नंबर और उसमें डंडा जो है लगाया गया है तो ऊपर सबसे ऊपर सबसेशन राट 50 सेंट्री मिटर सबसे लाट जो है कि सबसेंसे चैनल जैसे नीचे आ तो बढ़के चल जारा है और पहला नंदा सबसेंसे बीद की दूरीत हैं और हमीटर है तो बताएं कि इसमें ऐसे ऐसे बनाना है चर्णे के लिए जिसको क्या आते हैं सीड़ी पर चड़े तो इतना में पचीस से भाग देजिए क्योंकि दो डंडू की दूरी पचीस सेंटीमीटर पहला तो ठीक एक ऐसे ही लगा दिया यहां से न पाएगा तो परस वन कर दिये ध्यान दिजेगा परस वन क्यों कर दिया तो यहीं इसको दोलाया तुकि दूरी यहीं से ना पाजा रहा है डेंडॉकि तो जीरो पर नहीं हो गया अँधर बाएं कि आधाई चाहिए प्रचछी जोड़ यादा तो आप समय दिए पहला दंडा 25 संटीमेडर के पहला पचीस तो आंतिम के पैतालिस यह पहला मने फश्ट पढ़ है और वांतिम मने याद रख लेगा लिखते हैं तो कॉमन डिफिरेंट बराबर क्या मैंने वो बता था तरीका टी इगारा यहां पहला जो घटा जाएगा उतना तो कितना मने आपका टी इगारा कमान कितना पैंतालिस पी ओन कमान पचीज तो इगारा में से ओन घटेगा तक तक ना दस अर्थाथ वीज बटा दस कि मतलब दूदू सेंटी मीटर डिफिरेंट होगा कितना कितना होगा पचीज सेंटी मीटर दू और बहां दिजिए तो सताइस सेंटी मीटर फिर दू और राई वनी इस तरह से बढ़ते चल जाएगा तो कॉमन डिफिरेंट आपको मालूम होगी तो अब यह भी मालूम है तो एस इलेवन माने टोटल का यह सम टोटल का सम बत कितना सेंटी मीटर लंबा डंडा रहेगा उसको काट करके बनाया जाएगा तो आपको 11 डंडा बन जाएगा यह क्या पूरा हो जाएगा और फात कुल डंडो की लंबाई कुल डंडो की लंबाई लंबाई बराबर कितना तीन मीटर पचासी सेंटीमेटर तो डायेक्ट यह सी करें पिजें तीन सुपचासी लिखेंगे अगर अशे नहीं ठीक लाग बात समझ गया ना इस तरह से पहर बख्टो अब पाचमा नंबर देखिए एक सीडिह बना रहा है डिख नीजे नीजे पर इसे चाहते नहां है हुआ अ ऐसे हैं डिखने ना इस तरह के शीवर रहा है तो कहता है कि सीडिह के परतेक जो है mbre infinity खोड़ाइ Democra कितना Rubber 4 यह उप्लाइ चौड़ाई कितना में वर पचास मीटर तो सीह कई आतंने है तो पहला इस्तुरी का तो आतन निकालने के लिए गवारा तो आतन मराबर क्या जलते लंबाई लंबाई कितना इतना हो गया चोड़ाई और उचाही एक बटा चार मीटर तो क्या हो गया लंबाई कितना है पचास मीटर चोड़ाई कितना एक बटा दू मीटर और उचाही कितना एक बटा चार मीटर क्पाइब पट्राइब स्क्वाइब तो इसको काड दिया गया बराबर 25 बटा 4 सेंटि पैसोड कि इतना मीटर क्योंकि आतर क्यों में होता है इतना मीटर क्यों दूसरा सिम्ही कितना हो जाता है । फो बच्छो दूसरा सिंध्य के दूसरा सिंध्य कैसे 1 बना 4 पलस बटा 4 कितना हो जाएगा लर्टीं 4 1 पलस बनी टूभाय को वहां सुषा बाइट यहां रटो इस इलिए दूसरा चिनि में लंबा लंबाई गुने चोड़ाई मुझाई बिपड़तु ताटबू हो रहा है तो फिर आगे इतना मेटरिक क्यों तसरा के उँचईया फीन बना चार हो जाएगा फिर एक बना चार जोड़ी तो थीन बना चार हो गाए समझते चल जाए लुँटाई रहा है और लंबाई रहा रहा है यह दुना अंतर ना रहा है यह पच्छतर बटा चार हो रहा है और ठाट 15 हो सीड़ी कहें आतन करम से कितना कितना 25 बटा चार 25 बटा दू करम से 75 बटा चार अब देख लिए सब का common difference से माइगा पछतर बटब चार मेंसे पचीस बटब चार घटाएंगा या पचीस बटब चार को अपका पचीस बटब चार कुमन डिफरेंट आप निकाल की देख लिजें प्यरबोंचो पहला पद्ध कि पहला पद फिक इतना है पहला पाद पचीस बटाचार अब एस समझ में आ रहा है कि एज़ो है आपको देखने में पुटांग लोगे रहा होगा कि एज़ो है यह पी में है या नहीं तो एपी का पहचान मैंने बतला था पहले क्या बचाए पी का पहचान होता है कि कॉमन डिफरेंट सेमा है तो घटा के पचीस बटा चाहिए आपका आगा कितना पचीस बटा चार ही एक है कोमन डिफरेंट हमें साथ सेमा रहा है इसलिए फी में आयतन हो रहा है तो अब देख लिजे एस बारा मना तोटल का सिरी 12 गोगी 15 तोटल 15 लिखेंगे 15 सिरी क्या बराबर आतनों का योग बराबर तो ए पहिदा शिरी का आतना पचीस बटा चार पलस एन माइनस वन मनें 15 माइनस वन इन्टू बी कोमन डिफरेंट पचीस बटा चार आ रहा तो वही मैंने कर दिया ध्यान देजिगा पचीस बटा दो अब गुना करने पचास बटा चार आया पलस चाओदा घटाये एक 15 से गया चोदा अब गूने पैचीस बटा चार अब देखे दोनों के लसे से मह तक चार ले लिए तरह फास ना कर देजें चोदा में 15 से गुना करें तो ना करें तो तो पच्छ जोड़ देजित चार सार पाट चार 00.40 गांट देजिंगे तो फाट इका से अकात तरह पचास अरथ आता जरूरी के परिशन पर बच्चों आता पूल सिधियों का पूल सिधियों का आयतन आयतन बराबर 750 मीटर क्यों इस तरह से आप टोटल मैठ बना देंगे अब यह नहीं कि परिशा में आ रहा है या ना रहा है हमको कमपटीशन से मतलब है प्यारे बच्चों विहार बोड क के बच्चे कहीं बैठते नहीं थोड़ा सा के वगड़ दिमाग लगाया है तो अब परते कमपटीशन धड़ले से निकाल लेते हैं क्योंकि उनको समझ है और मैठ को बढ़ियां समझ सकता है क्यों आपको प्रिश्रम करना है और आप हर कमपटीशन को निकाल सकते हैं चाहे तरह से भोजन में नमक जो है खतम हो गया अब कितनों सुंदर बनना खता मुसी तरह से अगर कमपटीशन सर्विस करना है कमपटीशन के द्वारा तो मैठ को जानना बहुत जरूरी है और तब आप कर सकते हैं मैठ का एक ही अधार है सुत्रियाद कर लिजे धन्यवाद